अब यह आप देखेगे कि यह गण मेरे उपर चलेगी और मुझे कुछ भी नहीं होगा तो दोस्तो आप लोग ने मेरे पिसले वीडियो में दिखा होगा कि मैंने एक गण बनाया थी जिसका ट्रिगर मेकेनिजम मैंने बात में बनाया था और लेकिन फिर भी वो गण कंप्लीट नहीं थी उसे मैंने रिंग कैप की मदद से चला के दिखा था और अभी उस गण की जो हैंडिल बनाना बागी था और जो एक्शुल में वो जिस तरीके से वो गण चलती है उसे मैंने नहीं बताया था तो दोस्तों इस वीडियो में यहां पर मैंने इससे बना के कुरी तरीके से कंप्ली टारीड कर दी यहां पर देख सकते हैं और एक्शुल में यह गन किस तरीके से चलती हैं उसे भी मैं आप लोग को अभी के अभी चला के दिखा था रहा हूं और फिर मैं बताऊंगा कि मैंने इस गन को किस से ज़िक बनाया तो चले फ्रेंट्स वीडियो में बने रहेगा और वीडियो को लाज तक जरूर से देखीगा तो चले सबसे पहले मैं इसे अपने ही उपर चला के दिखा दे रहा हूँ तो ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आर मैं आप लोगो बता दूए केवल साउंड गना यह कहीं से भी रिस्की नहीं है इसे मैंने केवल एनिमल वगेरा चोर वगेरा को बगाने के लिए बनाया है तो चले सबसे पहले मैं इसे आप लोगो चला के दिखा दे रहा हूँ हमें इसे कुछ इस तरीके से इसे लोट करना होता है और फिर इसके साउंड के लिए मैंने जो मिर्ची पाम होता है उसको कुछ मोडिफिकेशन करके इस तरीके से त्यार कर लिया है और इसको हमें इसम कि यार मैं इससे बहुत पास से चलायता और वाकिए में ये गन बहुत लाजवाब गन है मैं इसे एक बार फिर से आप लोगों को चला के दिखा दे रहा हूँ सिंपली से पिसली वाले हमारे निकल जाएगी फिर से नई इसमे पढ़ जाएगी कुछ इस तरीके से और इसे फिर से चला सकते हैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हूँ ठीक मेरे सामने है और उदे कुछ भी नहीं होगा क्योंकि मैंने इस तरीके से बनाई यह किसी को भी रिस्की नहीं हो सकता यह सिर्फ और सिर्फ साउंड के लिए तो चलो एक बार फिर से मैं इसे चला के आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ अर यह दोस्तों अब लोग देख सकते हैं और यह बहुत ही ज्यादा तेज साउंड करती है और बहुत ही मस्त गण है इसे आप जरूर्षबर बिना ज्यादा बख-बख किया फटाक से वीडियो को सुरू करते हैं और देखते हैं इस गन को किस सरे कर से बनाते हैं तो चले वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहां पर इस तरीकेस मोटा वला जो MDF होता है उसे मैंने ले लिया है और इसके अगल बगल लगाने के लिए मैंने पतले वाले दो को एमडियenne ऐस तरीकेस ले लिए हैं तो इन दोनों को में हमें अगल बगवल लगा कर करके इसके पहले सबसे पहले हमें इससे इस्टेबलर कर लेंगे तो यहां मैं इससे चारोB feels टरफ इंदोनों को इस Alberta सटा दे तो यह गन को open करने काम करेगा क्योंकि मैं ऐसी गन बना रहा हूँ जिसे open भी कर सके और फिर वापस से बंद भी कर सके बाइद वे कभी खराब हो जाए तो मैं इसे open भी कर सकते हैं तो ऐसी handle में बना रहा हूँ तो यहाँ पर मेरे पास एक पहले से इस तरीकी के handle बने वी है मैं इसी के हिसाब से नाप ले ले रहा हूँ और इसके चारों तरफ मारका करके मैं इसी के अनुसार इस गन को भी बना दूँगा इसके handle को भी बनाऊंगा तो आप manually भी इसमें draw कर सकते हो या फिर आपके पास को बना सकते हो तो चलो यहाँ पर मैंने अभी इसे cutting कर लिया है अब इन दोनों को इसके अगल बगल उपर नीचे रख देना है और यहाँ पर मैं तीन होल कर देना हूँ यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैं फ्रेंट्स मैंने पेज कस दिया है और ठीक इसी तरीके से दूस कर देंगे तो इसका जो हाड जो हाड जो किनारा है वो थोड़ा स्मूर्थ हो जाएगा और थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा तो चले अभी इसके अंदरोनी भाग को में अभी तयार करना है तो सबसे पहले यहाँ पर मैं इसे वापस से ओपन कर ले रहा हूँ तो इन दोनों पार्किंग कर दिया है अभी इस इसे को में कट करके निकाल देना है तो चलो अभी आप मैं इसे कट करके निकाल दे रहा हूँ तो दोस्तों यहां पर हमने इसे कट करके निकाल दिया है अब एक तरफ का हमको MDF ले लेना है जो पतला होला MDF था और उसमें हमें इसे कस देंगे दोनों तरफ से में इसे नहीं कसना क्यों एक तरफ से में इसे कस देंगे और सारा जो भी MDF का जो हमने कटिंग किया है मोटा उला उसको मिस के उपर कादे से फिक्स कर देंगे मतलब आप फैवे कुछ से चिपका भी सकते हो क्योंकि एक ही तरफ से अगर खराब होगा तो आप इसे एक तरफ से भी खोल के बना सकते हो दोनों तरफ से खोलने के कोई ज हमने इसके उपर पॉलिस कर दिया जो लखड़ी वाली ड क通़िश होती है उससे अमने पॉलिस किया और एक जो पर्डे को प्रदे की जो मोटी वाली जो इसकी डिखाव है पर उसका से इस तरी के से गीज देना है ताकि ऊपर से कर्फ हो जाए यहां पर आप जूग कर दिने अगर एक बार ये जिस भी जव़ोपे फिक्स हो जाएगी अपने ज़य से फीक्स होगी है तो चलो अभी इसके अंदर हम TIGER वाली गन को फिट कर दे रहे हैं तो सबसे पहले टीगर वाली गन को में इसके TIGER को सेंटर में राखने कि लिए अगल बगल यहाँ पे मैं प्लास्टिक की एक सीट लगा दे रहा हूँ ताकि जो इसकी टिगर है वो सेंटर में रहे तो चलो यहाँ पे मैंने उपर और नीचे दो प्लास्टिक की सीट इस तरीके से लगा दिया है और अब मैं इसके trigger को यहाँ पे इस तरीके से लगा दे रहा हूँ और उसके बाद हमें इसे उपर से बंद कर देना है तो अभी जो हमने plastic के जो seat लगाए उसके वज़े से यह बिल्कुल center में रहागा यह हीलेगा नहीं अपने जगे से इदे उदो नहीं जाएगा तो चलो उसके बाद इसके नीचे वाला हिसे को यहाँ पे हम nut लगा करके इसे complete कर देंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते यह nut लग गी है और अभी नीचे से मजबूत हो चुका है तो अभी नीचे से नहीं हीलेगा बीच से नहीं लेगा अभी आगे वाला एरिया यह आप देख रहे हो यह थोड़ा बहुत हिला है तो हमें इसका भी solution डूण लिया है इसको हम क्या करेंगे सबसे पहले तो हम इसे 5W कुछ से चिपका करके hold कर देंगे केवल ताकि हीले नहीं और उसके बाद इससे मजबूती देने के लिए उपर यहाँ पर आप लोग देख सकतो मैंने दो hold कर दिये है तो यहाँ पर मैं page कर दूँगा और यह अच्छे से मजबूत हो जाएगी तो चलो एक hold तो मैंने ऐसे ही कर दिया था मुझे साही नहीं लगा तो मैंने दूसरे जग hold किया है तो एक ही hold से हमारा काम चल जाएगा उसके बाद मैंने 5-way quick चिपका दिया है 5-way quick से page को चिपका दिया ताकि अच्छे से और भी ज़्यादा मजबूत हो जाए तो चलो अभी आप देख सकते हैं यह हमारी गन कुछ इस तरीके से काम कर रही है तो अभी दोस्तो जो गन की जो ट्रिगर होती है उसके चारों तरफ के यह जो cover होता है इसको हमने बना लिया aluminum seat की जो cover होती है sorry जो aluminum की seat होती है उसे हमने काट के इस तरीके से मोड करके बना लिया है तो मैं पिसली काफी gun में इसे बनाना बता चुका हूँ कि इसे हमने किस तरीके से बना इसे मैं किस तरीके से बनाता हूँ तो आप इसली gun की वीडियो कोल करके देख सकते हो कि मैंने मैं इसे किस तरीके से बना तो一定要 करें तो चलो ओं मारी कमप्लीट ओचकर अब हम सीटेस्टिंग करेंगे तो टेस्रिण करने के लिए दूश्यां पे जो मिर्ची बंव करें जो बिड़ी पता चल जाएगा तो simply से हमें इस गन में कुछ इस तरीके से इसे लगा देना होता है और simply अब यह sound करने के लिए तैयार है तो चलो अभी हम इसे चला के देखते हैं किस तरीके चलती है तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यह गन मैंने बना के कम्लेट कर दिया अभी एक बार तो मैंने आप लोगो इसे चला के दिखाया भी था लेकिन अब मैं इसे खुद अपने उपर चलाने वाला हूँ ताकि हमारे सब्सक्राइबर को और यूटूब को यह ने कि यह खतरना गन है क्योंकि यह केब इस साउंड गन है किसी भी तरीके से खत्रा नहीं करता है तो यहाँ पर मैं इसे अपने ऊपर आप लोगो एक बड़ल चला के दिखा दिरहां कि यह खत्रा बिलकुल भी करेगा तो यहाँ आप मैं इसे लोट कर दिया अब यह आप लेकिन कभी बीसिंट किसी के उपर मत राइक करना क्योंकि साउंड गन्हीं है इससे लीक दिखाए कि ये किसी इंसान को खत्रा नहीं कर सकते हैं फिर किसी एनिमल को खत्रा नहीं करेगा ये शिर्फ और सिर्फ हम्द गन्हें और कुछ भी नहीं है इससे जादा तो दोस्तों आपनों के वीडियो कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना तो चैनले फ्रेंड्स में मिलता हूं नेक वीडियो में तब तक लिए जाहिए जैवारा